स्वागत है आपका आपके चैनल smart study navodaya में। तो सबको हैप्पी न्यू ईयर। लेकिन ये याद रखना है कि आपका भले नया साल हो, लेकिन आपको टारगेट जो है वो आपको ध्यान में रखना होगा कि आपको जवाहर नवोदय विद्यालय का एग्ज़ाम जो है इस बार निकालना ही निकालना है। इसी को लेके मैं छोटे-छोटे वीडियो जो है वो लेके आ रहा हूँ। हर पार्ट को, हर एक पार्ट को छोटे-छोटे पार्ट में, हर एक चैप्टर जो मानसिक योग्यता परीक्षण है उसका जो दस पार्ट है वो मैंने छोटा-छोटा कर करके बनाया ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। मानसिक योग्यता प्लस अनुच्छेद, जितने अनुच्छेद है, चार अनुच्छेद जो है जो एग्जाम में आते हैं वो सेट के माध्यम से भी मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पे देखिए मैथ का जो है कुछ कॉन्सेप्ट जो मैंने जो सिलेबस बताया था उस सिलेबस के अकॉर्डिंग जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस इंपॉर्टेंट टॉपिक को आपको यहाँ पे समझना है। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्या, यहाँ पे देखिए इससे पहले भी मैंने अभाज्य संख्या और भाज्य संख्या इसके, इसका वीडियो बना चुका हूँ, तो आप उसे भी देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक जो है आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं यहाँ पे कि भाज्य और अभाज्य है क्या। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये आपको समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल से समझिए। जैसे जिसके दो गुणनखंड हो, जैसे एक को लेते हैं, ठीक है, एक, तो एक के कितने गुणनखंड होते हैं? एक तो सिर्फ एक ही से डिवाइड होगा और तो किसी से नहीं होगा। अगर हम दो को ले लेते हैं, देखिए दो, दो किससे डिवाइड होगा? वन और टू से, और किसी से नहीं हो सकता। थ्री, थ्री को ले लेते हैं, थ्री किससे डिवाइड होगा? वन और थ्री से। अगर हम फोर को ले लेते हैं, फोर किससे डिवाइड होगा? वन से, टू से और फोर से। अब यहाँ पे देखिए फाइव को अगर ले ले, वन और फाइव से, सिक्स को ले लेते हैं, वन से, टू से, इसके बाद हो जाएगा ये, ये आपका थ्री से और ये सिक्स से। तो इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कुछ टॉपिक है, इस टॉपिक को हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं कि ये, अब इसको ध्यान से समझिएगा, इसमें, इसी में आपका जो है डिफरेंस जो है वो डिफरेंस निकल आएगा कि कौन जो है वो भाज्य है और कौन अभाज्य है। तो थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। देखिए अब यहाँ पे समझिए, ऐसे संख्या जिसके सिर्फ दो गुणनखंड हो, क्या है ये? ये देखिए टू, इसके सिर्फ दो गुणनखंड है, थ्री इसके भी सिर्फ दो गुणनखंड है, फाइव इसके भी सिर्फ दो गुणनखंड है। तो यहाँ पे देखिए आपका टू हो गया, थ्री हो गया और ये फाइव हो गया, ठीक है। ये जो है वो क्या है? भाज्य, अभाज्य, सॉरी अभाज्य, इसे हम क्या कहेंगे? अभाज्य।
ये अभाज्य कहलाएंगे। और इसके बाद ये देखिए, ये, ये और ये, ठीक है, ये क्या कहलाएंगे, अभाज्य, है ना। मतलब कहने का मतलब क्या हो गया कि जिसके सिर्फ दो गुणनखंड उसे हम क्या कहते हैं, अभाज्य। लेकिन एक देखिए, एक का सिर्फ एक गुणनखंड है, इसलिए ये तो ना तो भाज्य होगा और ना ही अभाज्य। इसी वजह से इसे एक को जो है वो हम लोग ना तो भाज्य बोलते हैं ना ही अभाज्य बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे फोर को देखिए और सिक्स को देखिए, ये जो फोर और सिक्स है इसके दो से ज़्यादा गुणनखंड, इसलिए क्या हो गया, ये भाज्य हो गया। तो बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, आपको भाज्य और भाज्य जो है वो क्लियरली ये समझ में आ ही चुका होगा। देखिए भाज्य और अभाज्य संख्या ये बहुत जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो हो आपके आते ही आते हैं। आपको एच सी एफ बनाना हो, एल सी एम बनाना हो, अभाज्य गुणन खंडन करना हो, तो आपको ये टॉपिक जो है वो जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए एक हम प्रीवियस क्वेश्चन को लेते हैं। देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपको अगर क्लियरली दिखा दे रहा होगा। देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन को देखिए 48 नंबर, ठीक है, 48 नंबर में क्या है ना कि 640 का अभाज्य गुणन खंडन करना बोल रहा है। तो यहाँ पे अभाज्य क्या है ये आपको पता होना चाहिए, अगर ये नहीं पता होगा तो आप कैसे बना सकते हैं। तो ये होता है अभाज्य गुणन खंडन। देखिए अभाज्य गुणन खंडन को भी आप थोड़ा सा समझा देते हैं कि अभाज्य गुणन खंडन कैसे करते हैं। जैसे सिंपली देखिए यहाँ पे मान के चलिए कि आपका कोई नंबर है पंद्रह ले लेते हैं मान के चलिए, ठीक है, इस पंद्रह का अभाज्य गुणन खंडन आपको कहता है। तो क्या कीजिए ना, आप सबसे पहले ये थ्री से डिवाइड होगा तो थ्री फाइव जा, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या होगा ना कि थ्री इंटू फाइव जो है ये अभाज्य गुणन खंडन हो गया किसका, पंद्रह का। बहुत ही आसान है, देखिए ये दोनों अभाज्य संख्या है इसलिए अभाज्य गुणन खंडन हो गया। अगर मान के चलिए बीस है, बीस का आपको करना है तो क्या कीजिए, देखिए टू टू टेन जा, ठीक है, फिर ये टू से इसको डिवाइड कर देता है टू फाइव जा, तो टू फाइव जा यहाँ पे आप इसको कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, यस। अब यहाँ पे देखिए इसका क्या हो जाएगा, ट्वेंटी का अगर हम लोग करें तो ट्वेंटी का हो जाएगा two into two into five. तो ये हो गया अभाज्य गुणन खंडन। बस यही आपको कॉन्सेप्ट को समझना है। अगर ये इसको अगर आप लिख देते हैं टू इंटू टेन तो ये अभाज्य गुणन खंडन नहीं होगा, क्योंकि ये जो टेन है ये क्या है, भाज्य संख्या। तो भाज्य अभाज्य समझ रहे हैं, भाज्य मतलब हो गया आपका Composite नंबर, इंग्लिश में बोलते हैं उसे, और जो अभाज्य होता है उसको PRIME नंबर बोलते हैं। और अभाज्य गुणन खंडन मतलब prime factorisation, ये आपको टेंथ तक ही काम आएगा। टेंथ तक जो है ये आपका अभाज्य गुणन खंडन से जो है वो उसको आपको सामना करना ही पड़ेगा। तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था भाज्य अभाज्य और अभाज्य गुणन खंडन, ये तीन चीज़ जो है मैंने बता दिया। और ये देखिए पिछले बार का क्वेश्चन में भी आया था सिक्स फोर्टी, देखिए यहाँ पे छः सौ चालीस, छः सौ चालीस का अभाज्य गुणन खंडन करना, देखिए यहाँ पे क्या होगा, इस तरह से अभाज्य गुणन खंडन किया, बहुत ही आसान है, आप आसानी से इसको बना सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलते हैं कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। और अगर आपका टॉपिक, आज का टॉपिक आपको अच्छा लगा तो चैनल एक लाइक कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इससे अभी Navodaya Vidyalaya से रिलेटेड बहुत सारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है मैं लाने वाला हूँ। एग्ज़ाम भी, एग्ज़ाम का जो डेट है वो भी बहुत ही कम समय है। एग्ज़ाम का डेट आपको जैसे ही पता है कि दस अप्रैल है, तो तैयारी जो है वो आपकी ज़ोर शोर से होनी चाहिए। ओके।